वेल्कम तू एजेंट आज तक के यूटूब के सफर में और दोस्तों जैसे ही मैंने अपना बॉट पब्लिश किया उसके बाद से मुझे टेलिग्राम पर वट्सब पर और कई जगा मुझे मेसेज़ेस आए कि हमें भी बॉट बनाना सिखाएए कैसे बनाते हैं तो हाँ दोस्तों आपने टाइटल एकदम ठीक पड़ा है आज हम देखने वाले हैं कि एक फुल्ली फंक्शनल बॉट कैसे क्रियेट करते हैं विदाउट एनी कोडिंग तो यह सबसे बड़ी बात है और यहां पर हम एक फुल्ली फंक्शनल बॉट की बात कर रहे हैं कई लोगों को तो बॉट फादर से बॉट बनाना आता भी है पर हम वहां उसकी बात नहीं कर रहे हैं हम एक फुल्ली फंक्शनल बॉट की बात कर रहे हैं जैसा कि हमारा खुद का परसिनल बॉट जो है एकसेसिबल एप स्टोर बॉट है तो इस सीरीज में आपका स्वागत है यह सीरीज की पहली वीडियो है और इस पर कई सारी वीडियो बनने वाली हैं क्योंकि यह काफी लंबा प्रॉसेस है और एक ही तरह का प्रॉसेस नहीं है सारी चीजें आपको करनी पड़ती हैं तो इसकी कई सारी वीडियो आपको मिलेंगी तो यह आज की पहली वीडियो है तो सबसे पहले तो मैं आपसे कहना चाहता हूं कि इस चैनल को जल्दी से जल्दी सस्क्राइब कर लें और बेल आइकन को और पर सिलेक्ट कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए और दोस्तों चैनल को सस्क्राइब जरूर ही करें क्योंकि आने वाले टाइम में मैं आपके लिए और भी इंट्रेस्टिंग वीडियो लाने की सोच रहा हूँ और वेरी वेरी थैंकियू इतने सस्क्राइबर्स देने के लिए और आज की इस वीडियो को जरूर ही लाइक करें तो आज से मैं आने वाली वीडियो में मैं वीडियो का कुछ टार्गेट रखना चाहता हूँ लाइक का टारगेट जैसा कि आप लोगों ने पहले भी सुना होगा कई सारे यूटूबर्स के वीडियो में तो मैं भी आज अपने वीडियो से लाइक का टारगेट लगाने वाला हूँ तो आज की हमारी वीडियो का लाइक का टारगेट है 18 लाइक्स तो देखते हैं आप लोग 18 likes करते हैं या नहीं करते हैं तो 18 likes का 18 likes का target है complete ज़रूर कराईएगा और वीडियो को share करें सबसे ज़्यादा यह सबके लिए useful वीडियो है और वीडियो आपको कैसी लगी हमें comment box में ज़रूर बताना और कोई और problem हो तो भी comment box में हमें ज़रूर बताना तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ let's go तो आचोके हैं हम अपनी home screen पर और दोस्तों मुझे लगता है कि जो मैं वीडियो अस बनाने जा रहा हूँ ऐसी blind community में तो पहले कहीं भी नहीं बनी होगी तो please please इस वीडियो को share करें और चलिए चलते हैं टेलीग्राम में तो मैं यहाँ पर blind gram का use कर रहा हूँ मैं अपनी पिछली वीडियो में भी बता चुका हूँ तो आप टेलीग्राम में भी यह सब कर सकते हैं तो open करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले हमें Botfather में ही जाना है दोस्तों Botfather की link आप को वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी और हमारे accessible app store bot की भी link आप को हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी तो उसे भी जरूर ही visit करें और rate भी करें और हमारे इस Botfather के link आपको वीडियो के description box में मिलेगी वहाँ से आप इसे open कर सकते हैं या तो आप telegram message search भी कर सकते हैं at the red Botfather के नाम से तो आप वीडियो के description box से यह open किजिएगा तो जादा अच्छा रहेगा तो देख लेते हैं यहाँ पर तो यहाँ पर यह कह रहा है rule them all तो जो लोग Botfather से Bot create करना जानते हैं वो लोग आज की इस वीडियो को skip कर दें क्योंकि आज की इस वीडियो में हम सिर्फ Botfather से ही Bot create करना बताएंगे आने वाली वीडियो में हम और उसमें function कैसे add कर सकते हैं वो सब बताएंगे तो आज हम सिर्फ Botfather से ही Bot create करना बताएंगे तो जो लोग Botfather से Bot create करना जानते हैं वो वीडियो को छोड़ सकते हैं लेकिन छोड़ने से पहले लाइक जरूर करते हैं और शेयर भी कर दें तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो मैं speech rate यहां पर अपना थोड़ा से slow कर लेता हूं उमीद है आपको समझ में आ रहा होगा चलिए से स्टार्ट करते हैं तो स्टार्ट करते हैं यहां पर कुछ मेसेज आ चुका है तो यहां पर यह काफी सारे कमांड्स के बारे में बता रहा है तो हमें उनसे काम नहीं है उनसे हमें बाद में काम है अभी फिलाहल जिन कमांड' से हमें काम है हमें वही कमांड्स को देने हैं तो आगे स्टुक करते हैं तो सबसे पहला यह कमांड ہے न्यू बॉट इस पर यह आपको क्लिक करना है थो हो सकता है एक या लिकुंस में श्लैश न्यूबोट बोले मैं यहां पर स्मार्ट वाइस का यूज कर रहा हूं तो हमने यहां पर इसे यह न्यूबोट का कमांड सेंड गया तो इसने कहा है प्लीज चूज नेम फॉर यॉर बॉट तो हमें यहां पर अपने बॉट के लिए कोई सही एक नाम सेलेक्ट करना होगा तो हम यहां पर कुछ भी नाम से सेंड कर देंगे आप यहां पर नाम में कुछ भी लिख सकते हैं मैं आप डैमो लिख देता हूं अगर बैग्राउंड में थोड़ा सा शोर आ रहा हूं तो माफी चाहूंगा पर आप वीडियो पर ध्यान दें क्योंकि आज का टॉपिक बहुत ही इंट्रेस्टिंग है तो हमने यहां पर लिख दिया है डैमो बॉट अब इससे सेंड कर देंगे तो इसने यहां पर कहा है कि आप अपने बॉट के लिए कोई यूजर नेम चूज कीजिए तो दोस्तों मैं आपको यूजर नेम से यहां पर बता देना चाहता हूं कि यूजर नेम यूजिक होना चाहिए यानि कि किसी ने भी पहले वो यूजर नेम यूज ना किया हो जैसा कि आप अपना खुद का यूजरनेम लेते हैं उसी पिरकर आपको bot का भी कुछ username देना होगा unique तो यहाँ पर एक बात और है कि आप जो भी username लेंगे उसके last में bot लिखना required है तो यहाँ पर हम कुछ भी लिख देते हैं ना हम यहाँ पर अपना नाम लिखते हैं उसके आगे कुछ numbers लगा के देखते हैं तो यहाँ पर गलत लिख गया था नाम मैंने ठीक कर दिया है अब आगे हम यहाँ पर कुछ numbers लिख देते हैं ताकि मुझे नहीं लगता कि मेरे नाम से सिर्फ हो जाएगा ऑपन फीचर लिख दचाना तो मैं यहाँ पर लिखना ہے तो मैं वो भी लिख देता हूँ उसे लगा सकते हैं और आप की युजर नेम में श्केस नहीं लग सकते बेना आप कोई भी और सिंबल्स लगा सकते हैं आप सिर्फ अंडर्सकोर यानि की अंडरलाइन जो होता है उसे लगा सकते है तो मैंने यहां पर लिग दिया है अब इसे सेंड करेंगे इसने कहा है तो मुझे लगता है कुछ गलती होगी है मैं चेक कर लेता हूँ मैंसे देखता हूँ मैंने आपे स्पेस दे दिया है आप जैसे देख पा रहे हैं यहां पे स्पेस नहीं देना था अब मेरे ख्याल से ठीक होगा अब देखते हैं तो यहां पर यहां पर हमारा बॉट सक्सेसफुली क्रियेट हो चुका है इसने कंगरेचुलेशन मैसेज भी हमें भेज दिया है और इसने बताया है कि आप प्रोफाइल फोटो अबाउट डिस्क्रिप्शन और नेव अगयरा को एड़ेट भी कर सकते हैं सॉरी तो यहां पर हम सबसे पहले इसका कुछ अबाउट मतलब अबाउट जो होता है डिस्क्रिप्शन जो होता है डिस्क्रिप्शन लगाएंगे जो कि हमें बॉट के इंटरफेस में दिखता है पहले स्टार्टिंग पेज में दिखता है जैसे कि जहां पर लिख के आता है वाट एंडिस बॉट डू उसको हम लगाएंगे तो हम आगे स्वाइप करेंगे हैं यहां पर तो हम्हें सबसे पहले हेल्प पर ही क्लिक करना पढ़ेगा है पर क्लिक करते हैं और हमने जैसे यहां पर दिया है यहां पर यहां पर यह वही वाला मेसेज आ गया है जो स्टार्ट पर क्लिक करने के बादा आता है इसमें कमांड सारे आ चुके अब हम यहाँ यहाँ पर my bots वाले command पर click करना है my bots नाम का जो command यहाँ पर है उस पर आपको click करना है हम इस पर click करते हैं हमारे सामने यहाँ पर आ चुके हैं कुछ options तो इसने यहाँ पर का है choose a bot from list below लीचे दी गई shreddy मैंसे bot को चुनिए तो यहाँ पर हम अपना ही bot चुनिएंगे तो यहाँ पर जो हमने user name दिया है उसी के हिजाब से हमें चुनना होगा तो user name हमने दिया था इसी को हम click कर देते हैं तो यह वाला हमारा select हो चुका है अब देखते हैं तो इसने कहा है मतलब आप इस bot के साथ क्या करना चाहते है तो हम कुछ नहीं करना चाहते है हम तो इससे बनाना चाहते है अब आगे देखते है यह इसका user name है API token तो दोस्तों इस feature की हमें सबस्यादा मतलब इस option को आपको ध्यान में रखना है इस API token को हमें सम्हाल कर रखना है क्योंकि यह बहुत secure मतलब बहुत ही secure वाली चीज़ होती है से secure रखने के जरूवत है आगे देखते है edit bot है और आगे देखते है bot settings है payments है transfer ownership है delete bot है back to bot list है इसमें और कुछ नहीं है तो सबसे पहले API token पे क्लिक करेंगे आप लोग तो उसका API token आपको वहाँ पे show करेंगा तो हम उसको बात में देखेंगे पहले हमें इसके user name मतलब description में कुछ set करना है तो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ उस bot को user name पे जैसे ही क्लिक करेंगे यह हमारा बॉट है इस पर हम जैसे क्लिक करेंगे इस बॉट पर हम पहुंच चुके हैं देखिए तो यह बॉट है demo bot इसको start करेंगे कुछ भी नहीं है यहां पर स्क्रीन पर कोई भी message नहीं लिखा हुआ है अब बैक चले आते हैं तो अब हमें यहां पर जाना है Edit Bot वाली option Edit Bot में जाना है इस प्लिक करेंगे तो इसने यहां पर का है कुछ भी यहां पर सैट नहीं है अभी तो हम आगे स्वाइब करते हैं यह फिर से यूजर नेम है Edit Name तो Name जो हमने शुरू में दिया था जैसे कि हमारा Bot का नाम है Demo Bot उसको हम यहां से चेंज कर सकते हैं आगे देखते हैं Edit Description जो अभी हम देने वाले हैं Edit About About का मतलब मैं आपको बता देता हूँ About का मतलब होता है जैसे कि जब भी उस Bot को कोई Share करेगा तब वहां पे About में उसके लिखा हुआ आएगा Edit Bot Pick बतन जो भी हम About में Set करेंगे Bot Pick हम यहां पे लगा सकते हैं कुछ भी जो Profile Pick पे दिखाई देगी Command से यहां से Edit कर सकते हैं पर यहां से हमें Command नहीं लगाने Edit Bot Pick My Bot, Bot Father Edit.Pot.2006 Bot Info Name Edit Description बतन Edit About Button तो हम Edit About पे क्लिक करेंगे क्योंकि हमने इसके Edit Description पे क्लिक करेंगे हमें Description एडिट करनी है Edit Description बतन तो हमने इस पे क्लिक किया आप देखते हैं Bot Father, Okay Send me the new description for the bot People will see this description when they open a chat with your bot In a block titled What can this bot do? 4.05 PM तो इसने आप पे का है Send me the description People see your bot Page मतलब home page जैसे कुछ इसने का है जो दिखाई देगा What can this bot do के आगे तो हम कुछ भी यहां पे लिख के बेज सकते है Message Text Box Showing English Us, QWERTY, Keyboard यहां पे हम लिख देते है This is our bot For example चलिए यहां पे लिख देते है This is a demo bot A, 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 D, D, E, D, J, K, L, M, Dem, P, O, Demo, B, Demo, D, Demo, Space, Demo, B, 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 O, N, T, Bot तो हमने यहां पे लिख दिया है This is a demo bot देख लीजिए This is a demo bot text box currently edited अब यहां पे send कर देंगे Send Showing English Us, QWERTY, Keyboard Left limit back to bot You, Scene This is a demo bot 406 PM तो हमने यहां पे यह भेजा Bot father Success Description updated help 406 PM उसने का है Description updated Help Left limit back to bot button तो अब यहां पे हम Back to bot पे क्लिक करके Bot पे एक बार जाके देखते हैं कि Description एड़ हुआ या नहीं Edit bot button You, Scene Bot father Adpa in 2006 bot हम इस username पे क्लिक करके Bot पे जा सकते हैं तो bot पे हम आ चुके हैं अब देखते हैं इसके Screen पे मतलब Home page पे कुछ लिखा हुआ है या नहीं तो सबसे पहले देखते हैं तो यहां पर यह लिख कर आ चुका है This is a Demo Bot अब इसके आगे Start बटन आ चुका है पर Start पर क्लिक करने से कुछ अभी फाइदा नहीं होगा तो अब बैक करते हैं तो यहां पर हमने इसका description एड़ किया है हम कुछ about मैं भी एड़ करके देख लेते हैं इसके हम about मैं भी कुछ भी एड़ कर सकते हैं और about मैं अभी एड़ नहीं कर रहा हूँ आप लोग about मैं कुछ भी एड़ कर सकते हैं जैसे कि जब भी कोई share करेगा इस bot को तो share का जो text है और जो bot की link होती है उसके साथ जो आपने text यहां पर about में set किया होगा वह वहाँ पर show करेगा तो और देखते हैं बॉट सेटिंग्स में चलते हैं तो इसने काया settings for at the rate of 2006 बॉट इन लाइन मोड तो इन लाइन मोड से हमें कोई काम नहीं है आप चाहें तो इसे on भी कर सकते हैं या फिर आप इसे off ही रहने दे तो अच्छा रहेगा बाइड डिफॉल्ट मेरे ख्याल से यह off होता है allow groups ले पीड रहा है करके आप कि यह पूछ राइ чего आप इस बॉटको ग्रूप में लाओ कर नाजाते हैं या नहीं इसका मतलब यह group मतलब यह बाट जो है group में a возь किया जाना चाहिये या नहीं किया जाना चाहिये कोई कर सके या ना कर सके तो हम इसे आउन कर देंगे देखते हैं बाइट फॉल्ट होता है आफ इसने आप इनेबल है पहले से ही और जब आप इसे डिसेबल कर देंगे तो कोई भी इसे ग्रुप मैं नहीं कर पाएगा कर देंगे तो यह ग्रुप के लिए ऑफ हो जाएगा यह ग्रुप मैं नहीं होगा तो बैक्टू सेटिंग्स चलते हैं अलाओ ग्रुप्स ग्रुप प्राइवसी हमने यह पर देखते हैं ग्रुप प्राइवसी भी यसी है बैक्टू बॉट करते हैं बॉट सेटिंग्स देखी पेमेंट्स और ट्रांसफर्शिप ओनर्सिप में ऐसा ही कुछ है डिलीट बॉट पर ग्लिक करके आप डिलीट कर सकते हैं तो आज की वीडियो में इतना ही आने वाले वीडियो में हम आपको बताएंगे कि bot में कोई भी function कैसे add करنا है यानि कि कोई भी छीज कैसे add करते हैं उसमें कोई command कैसे add करेंगे वो हम देखेंगे आने वाली videos में तो यहाँ से होम चले याते हैं तो कैसी लगी आपको यह वीडियो हमें comment box में जरूर ही जरूर ही जरूर ही बताना आना और वीडियो को प्लीज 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 पीज लाइक करें शेयर करें और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आल पर सेलेक्ट कर दें ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे तो दोस्तों वीडियो को जरूर ही शेयर करना दोस्तों के साथ क्योंकि ये काफी यूनिक टॉपिक है और ये काफी यूसफुल भी है तो जो लोग टेलिग्राम चलाते हैं वो जरूर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं और दोस्तों आप हमारे टेलिग्राम चैनल भी जॉइन कर सकते हैं हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है और अबाउट पेज में भी अवेलेबल है तो आप हमारे बॉट को भी विजट कर सकते हैं जो हमारा एक्सेसिबल एप स्टोर बॉट है वहां से आप एक्सेसिबल एप्स और गेम्स को इजीली फाइंड करके डाउनलोड कर सकते हैं तो आप उसे भी देखें और फाइव स्टार रेट का उसमें ऑप्शन दिया हुआ है वहां पर जाके आप उसे रेट जरूर करें और मिलते हैं अगली वीडियो में अगले नेक